गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम CLASS 10TH की SOCIAL SCIENCE की WORKSHEET नंबर 41 को कंप्लीट करेंगे। बेटा ये आपके भूगोल के चैप्टर 7 भारतीय अर्थव्यवस्था की जीवन रेखाओं से संबंधित है और इस वर्कशीट में हम वायु परिवहन के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले की वर्कशीट्स में हम सड़क परिवहन, रेल परिवहन, पाइपलाइन आदि के बारे में पढ़ चुके हैं। सो लेट्स स्टार्ट बच्चों। वायुयान यातायात का तीव्रतम किंतु महंगा साधन है। जो वायुयान है बेटा, जो वायु के द्वारा यात्रा की जाती है, वो सबसे तेज साधन तो है परिवहन का, लेकिन वो महंगा भी है। उसका जो खर्चा होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। इसके लिए जो टिकट्स होती हैं वो बहुत महंगी होती हैं, तो आम लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है वायुयान के द्वारा यात्रा करना। भारत जैसे विशाल तथा व्यापक जलवायु विविधता वाले देशों में वायु परिवहन का महत्व काफ़ी बढ़ जाता है। अब भारत जो है एक विविधता वाला और विशाल देश है, जिसमें बहुत जलवायु का जो है बहुत प्रभाव पड़ता है इस परिवहन पे। जैसे कहीं पर पर्वत है, कहीं पे पठार है, कहीं पे घने जंगल हैं, तो इस तरह से जो है ये संभव नहीं हो पाता है कि हर जगह हम सड़क और रेल के लिए मार्ग बना सकें। तो ऐसी स्थिति में हमें वायु परिवहन की मदद लेनी पड़ती है और वायु परिवहन जो है उसका महत्व यहाँ पर काफ़ी बढ़ जाता है कि उसके द्वारा हम आसानी से इन दुर्गम स्थानों पे जहाँ पे हम नहीं पहुँच पाते, मुश्किल से पहुँचा जाता है, वहाँ पहुँच पाते हैं आराम से। तो वायु परिवहन आंतरिक परिवहन के साथ दूसरे देशों के साथ संपर्क स्थापित करने की दृष्टि से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो हमारा वायु परिवहन है बच्चों, वो आंतरिक परिवहन के साथ, यानी कि एक होती है हमारी डोमेस्टिक फ़्लाइट्स, डोमेस्टिक एयरपोर्ट भी होता है और इसी तरह से इंटरनेशनल भी होता है। आंतरिक परिवहन मतलब जो हम देश के अंदर ही एक राज्य से दूसरे राज्य में जब जाते हैं वायुयान के द्वारा, एयरप्लेन के द्वारा, तो इसको हम कहते हैं आंतरिक। और जब दूसरे देशों के साथ तो वो हमारे इंटरनेशनल फ़्लाइट्स के द्वारा हम जाते हैं। तो वायु परिवहन के द्वारा हम देश के अंदर भी आंतरिक परिवहन तथा देश के दूसरे देशों के साथ भी संपर्क स्थापित कर सकते हैं। यात्रा एवं माल परिवहन के अलावा देश की रक्षा के लिए भी वायु यातायात का विकास आवश्यक है। अब यात्राएं तो हम तय करते हैं वायुयान के द्वारा, और साथ ही जो है माल परिवहन वायुयान के द्वारा हम जो है वो माल को है, जो सामान है, भारी सामान है, उसको बड़ी मात्रा में और बहुत ही जल्दी एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचा सकते हैं। हम भी जब किसी देश में यात्रा करते हैं या कहीं पे जाना है हमें, तो हम बहुत जल्दी वायुयान के द्वारा पहुंच सकते हैं। शीघ्रतम साधन है ये परिवहन का, ज़्यादा सबसे ज़्यादा तेज़ है और सबसे जल्दी हमें एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचा सकता है, हमें भी और सामान को भी। इसके अलावा जो देश की रक्षा है उसके लिए भी वायु यातायात बहुत ज़्यादा आवश्यक है।
आपने भी देखा होगा जो फाइटर जेट्स होते हैं, और वायुयान के द्वारा हम सामग्री, युद्ध सामग्री कहीं ऐसी जगह पर भी पहुंचा सकते हैं जहां पर पॉसिबल नहीं होता है ट्रेन से जाना, क्योंकि बहुत जल्दी हमें ये सब चीज़ें पहुंचानी होती है। सुरक्षा में भी वायुयान का बहुत महत्व है। आपातकालीन स्थिति में वायु परिवहन की सुविधा महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। अब जब आपातकालीन स्थिति होती है तो ऐसे में भी जो वायु परिवहन है वो सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। क्यों? जैसे बाढ़ आ जाए तो हम बाढ़ में जो है ना तो बस के द्वारा जा सकते हैं ना ट्रेन के द्वारा, सड़क के जो मार्ग हैं वो क्या होंगे, हम वहाँ पे जाना पॉसिबल नहीं होगा, तो हम वायुयान द्वारा ही सुविधाएँ पहुँचाएंगे। वहाँ पर भूकंप आ जाए आ जाता है कहीं पर, तो ऐसी स्थिति में भी वायुयान सबसे अधिक महत्वपूर्ण होगा। कहीं जो इस तरह की जो आ, समस्याएं आती हैं, आपातकालीन स्थिति बन जाती है, तो हम वायुयान के द्वारा लोगों को वहाँ से निकाल भी लाते हैं और साथ ही साथ सुविधाएं भी उपलब्ध करा देते हैं। चाहे उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में खाड़ी युद्ध के दौरान जॉर्डन एवं अन्य खाड़ी देशों से नागरिकों की वापसी हो। अब उन्नीस सौ नब्बे और इक्यानवे में जो युद्ध हुआ था उस समय पे देश के नागरिकों वाप, को वापस लाने में, और अभी भी आपने देखा होगा जो कोरोना महामारी थी उसके दौरान जब हमारे देश के लोग जो थे विश्व के अलग अलग देशों में फंसे हुए थे, तो वहाँ से भी भारतीय नागरिकों को वापस लाने में किसका इस्तेमाल किया गया, वायुयान का। तो वायु यातायात जो है वो महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है ऐसी स्थिति में। हिमालय के सुदूरवर्ती क्षेत्रों में सड़क एवं रेल सुविधा के अभाव के कारण वायु यातायात का ही सहारा लिया जाता है। अब जो हिमालय जैसे जो क्षेत्र है, जो पर्वतीय क्षेत्र है, जो बहुत दूर है, ऐसे क्षेत्रों में हम सड़क और रेल सुविधा का उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी जो वायु यातायात है वो ही बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। सिर्फ एक वही ऑप्शन हमारे पास बचती है जिसके द्वारा हम यहाँ ऐसी जगहों पर पहुँच सकते हैं। अब वायु यातायात द्वारा जो है डाक सामग्री भी बहुत तीव्रता से पहुँचाई जा सकती है। जो डाक सामग्री यानी कि जो हमारे पत्र होते हैं, जो चिट्ठियाँ होती हैं, और जो डाक के द्वारा जो भी सामग्री हमें पहुंचानी होती है एक जगह से दूसरी जगह पर, वो वायु यातायात के द्वारा ही बहुत सबसे तेज़ पहुंचाई जा सकती है, जिसे हम स्पीड पोस्ट करते हैं। तो जो हमारा जो स्पीड पोस्ट वगैरह होती है वो भी हमारे ये जो वायुयान है इनके द्वारा ही पहुंचाई जाती है, जो इतनी जल्दी पहुँच जाती है। नहीं तो अगर हम सड़क मार्गों के द्वारा बहुत दूर दूर तक अगर हमें ये डाक पहुंचानी है तो आप खुद ही सोचिए कितना टाइम लगेगा बच्चों उसको पहुंचाने में, बहुत ज़्यादा। नाइनटीन फिफ्टी थ्री, उन्नीस सौ तिरपन में, नाइनटीन फिफ्टी थ्री में वायुयान परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया था। अब जो वायुयान परिवहन था उसका राष्ट्रीयकरण कर दिया गया था कि उस पर जो सरकार था उसका स्वामित्व हो गया था। नहीं तो इससे पहले क्या निजीकरण होता था, प्राइवेट कंपनीज होती थी, तो 1953 में इसका वायुयान परिवहन का राष्ट्रीयकरण किया गया बच्चों। एयर इंडिया घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवाएं प्रदान करती है। जो एयर इंडिया है बच्चों वो घरेलू यानी कि डोमेस्टिक के देश के अंदर ही एक जगह से दूसरे जगह के लिए और अंतर्राष्ट्रीय वायु सेवाएं कि हमारे देश से दूसरे देशों तक आने जाने की सेवाएं हमें प्रदान करती हैं। इसके बाद है बच्चों पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड। जो पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड है वो देश के अगम्य एवं दुर्गम भागों जैसे उत्तर पूर्वी राज्यों, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश व उत्तराखंड के आंतरिक भागों में हेलीकॉप्टर सेवाएं उपलब्ध कराता है। अब जो देश के जो अगम्य दुर्गम्य भाग हैं जहाँ पर हम नहीं जा पाते, जहाँ पर जाना पहुँचना संभव नहीं है, बहुत मुश्किल है, जैसे कि हमारे उत्तर पूर्वी राज्य हो गए और जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश हो गए, उत्तराखंड, तो ऐसे जगहों पर ये हेलीकॉप्टर सेवाएं देता है हमें। कौन देता है बच्चों? पवन हंस हेलीकॉप्टर लिमिटेड। वायु भारत में वायु परिवहन की शुरुआत 18 फरवरी 1911 में हुई थी। अब वायु परिवहन की शुरुआत बच्चों भारत में कब हुई? 18 फरवरी 1911 में, जब इलाहाबाद से नैनी तक वायुयान से डाक ले जाया गया। और सबसे पहले जब शुरुआत हुई थी तो क्या हुआ था? वायुयान के द्वारा डाक ले जाया गया था। कहाँ से कहाँ तक? इलाहाबाद से नैनी। और इलाहाबाद को मैंने आपको बताया बच्चों पिछली वर्कशीट में भी कि इलाहाबाद को हम प्रयागराज के नाम से जानते हैं, अब इसका नाम बदल दिया गया है। यह दुनिया की पहली मेल सेवा थी और यह सबसे पहली मेल सेवा भी थी जिसके हम द्वारा हम डाक पहुंचाया गया। ठीक है, भारत के प्रमुख अंतर हवाई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं। पहला छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा सांता क्रूज मुंबई में। अब जिस तरह से हमारे नेशनल हाईवे थे और रेल मार्ग थे, इसी तरीके से हमारे वायु मार्ग भी हैं, अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे भी हैं। तो ये है हमारा पहला, सबसे पहला कौन सा बच्चों? अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे जो इंटरनेशनल फ्लाइट्स के लिए हैं, जिसके द्वारा हम दूसरे देशों में भी जा सकते हैं। तो पहला है हमारा छत्रपति शिवाजी हवाई अड्डा जो कहाँ पर है? मुंबई में सांता क्रूज। दूसरा है बच्चों इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, यह है दिल्ली में पालम पे। और तीसरा है सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा दमदम, कहाँ पर है ये बच्चों? कोलकाता में। और फोर्थ है हमारा मीन मकबम मीनमबक्कम हवाई अड्डा चेन्नई में है। तो ये हमारे चार अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे थे बच्चों। I hope आपको ये वर्कशीट यहाँ तक क्लियर हो गई होगी। अब हम इस वर्कशीट के QUESTION ANSWERS को डिस्कस कर लेते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है बच्चों, एयर इंडिया से जुड़े कुछ देशों के नाम लिखिए।
इसका आंसर है बच्चों, एयर इंडिया से जुड़े प्रमुख देशों में ब्रिटेन, कनाडा, हमारे पड़ोसी देश ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस जैसे आदि देश शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, उत्तर पूर्वी राज्यों में वायु परिवहन महत्वपूर्ण क्यों है? इसका आंसर है, उत्तर पूर्वी राज्यों में वायु परिवहन निम्न प्रकार से महत्वपूर्ण है। फर्स्ट, भारत के उत्तर पूर्वी राज्य पहाड़ी राज्य हैं, जिस कारण वहाँ सड़कों और रेलों आदि का विकास काफ़ी कठिन है, इसलिए वहाँ वायु परिवहन को प्राथमिकता दी जाती है। सेकंड, इन इलाकों में घने जंगल होने के कारण भी सड़क और रेल परिवहन कम विकसित है। थर्ड, इन उत्तर पूर्वी राज्यों के साथ अनेक विदेशी देशों की सीमाएं लगती हैं और ऐसी स्थिति में देश की सीमाओं पर सुरक्षा में वायु परिवहन सबसे उत्तम है। फोर्थ है, इस सीमावर्ती प्रदेशों में जवानों तक सुरक्षा तथा भोजन सामग्री, युद्ध सामग्री आदि शीघ्रता से पहुंचाने में वायु परिवहन ही सबसे उत्तम है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया? इसका आंसर है, वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण 1953 में किया गया था। फोर्थ क्वेश्चन है, आपातकालीन परिस्थिति में कौन सा परिवहन सबसे अधिक उपयुक्त है? तो आंसर है बच्चों, आपातकालीन स्थिति में सबसे उत्तम परिवहन वायु परिवहन है, क्योंकि किसी भी आपातकालीन स्थिति में वायु परिवहन द्वारा सबसे शीघ्र सुविधाएं पहुंचाई जा सकती हैं। तो यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope बच्चों आपको ये वर्कशीट समझ में आ गई होगी। और और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। बाय बाय बच्चों, हैव अ गुड डे प्यारे बच्चों।